नमो बुद्धाय जैबी मैं मितुन कुमार बुद्ध जैन्ति के उपलक्ष में आप सबी साथियों को फिर सारी बदाईया देते। सामाजिक करांति के अग्रदू और सारे विश्व के महाकारणिक ततागत्तमुद्ध जिनोंने समता मुलक समाच बनाने के लिए जो पहल की है उसके जो तत्व है समता सौतंत्रता बंदूत्वा और न्याय जिसकी उकल बाबा साफ डॉक्टर भिमराव अमबेटकरजी ने सव अलम 32 की अनुसा जो फंडामेंटल और मौलिक अधिकार के इसमें रखी है उस ततागत के भारत देश में जैनती बहुती हरसो उल्लास के साथ में मनाय जाता है ततागत सम्मेक संबुद्दन है हमें जो क्रांती की मिसाल हमार लिए रखी है वो क्रांती की मिसाल हमें प्रणा दे दे रही है और उसके उपरान सभी साती उसे प्रेरित होकर समाज के उस निसले हिस्से को भी आगा करने की उनके अंदर में साहाज भरने की पूर जोर कोश वज़त से जो लागडाउन चल रहा है उसमें सबसे ज़्यादा बहुत धम्म को मानने वाले सभी उपासक भिख्शुगन सभी प्रेलित होकर निरणतर काम कर रहे हैं यह उद्ध की वह मानावतावाद सितान्थ है जिसके लिए हम सभी पूरी तरह से संगर्श करें और यह सं कारिय करने के लिए प्रेलित करता है मैं चाहता हूँ कि हम बुद्ध के उस समता स्वतनाता बंदुतोर नयाय को पूरी तरह से समाज में फैलाने के लिए उनके निरतर काम करने की प्रकिया को बनाने के लिए हमें हमारे मन को आजाज पंची की तेरह फ्रेड़ना में बनाना पड़ेगा क्योंकि बुद्ध कभी भी एक समय पे जादा से जादा नहीं ठेरे वहें निरतर चलते रहे चलते रहे और शायद दॉक्तर बाबा सवामिटकर जी को भी बुद्ध की वो चलती प्रतीमा फ्रेड़ना में रही है मैं आप सभी साथियों को फिर से बहुती खुशिके साथ में ततागर सम्यक्संबुद्ध की बुद्ध जयनती के उपलक्ष में आपको ठेर सारी बदाया देता हूँ और हम सभी कसम खाते हैं हम सभी उसके लिए प्रेरित होते हैं कि हमें इस बुद्ध धम्म को सारे विश्यों में फैलाना है और उसका प्रचार और प्रसार करने के लिए तन मंधन से कारेरत होना पड़े हमें हमारे इगो को दूर रखकर एक मैत्री भावन के साथ में सभी लोगों के साथ में हातों में हात रखके हमें आगे बढ़ना पड़ेगा तबी सही माइने में ततागत संबुद्ध की जो मैत्री करूना जो जिस तत्व के आधार पे बुद्ध ने अपनी बात रखी है उसके लिए वो सही साबित होगी आईसा मैं आप लोगों से अपिल करता हूँ सादुवाद नमो बुद्धाय जय बिग